हाँ जी बच्चों, तो हम आगे बढ़ाते हैं हमारे Cloning vector की सीरीज़ को with the next plasmid, that is Ti plasmid. Okay, uh, till now we have completed about PBR322 and PUC vector. ठीक है, अब हम Ti plasmids के बारे में पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। Again they are very important plasmids, uh, but यहाँ पर आपको एक मेन डिफरेंस समझना है इनकी डिटेल में जाने से पहले कि अभी तक जो दो प्लाज्मिड्स आपने पढ़े हैं PBR322 और PUC19 या PUC की जो भी सीरीज़ है, उन दोनों को हम यूज़ कर रहे थे एज अ Cloning vector और फाइनली उन्हें, अ, इंट्रोड्यूस कर रहे थे बैक्टीरियल सेल्स में, है ना। जो वहाँ पे फाइनली जो transformation कर रहे थे आप वो किसका कर रहे थे, बैक्टीरियल सेल्स का। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जाकर वो आपका प्रोडक्ट बनाकर जो जीन ऑफ इंटरेस्ट आपने डाला है वो बैक्टीरियल सेल में ही आपका प्रोडक्ट बनाएगा और आप उससे प्रोडक्ट आइसोलेट करेंगे। बट Ti plasmid जो आप पढ़ेंगे तो ये Ti plasmid use किया जाता है फॉर ट्रांसफॉर्मिंग प्लांट सेल्स, ना कि बैक्टीरियल सेल्स। ठीक है, क्योंकि जो Ti plasmid है ये एक नेटिव प्लाज्मिड है एक बैक्टीरिया का, भी हम पढ़ेंगे उसके बारे में, Agrobacterium tumefaciens, और उस बैक्टीरिया को मॉडिफाई करना हमारा पर्पस नहीं है जैसे हमने बाकी दो वेक्टर्स में किया था। उस बैक्टीरिया के Ti plasmid की हेल्प से हमें प्लांट सेल को मॉडिफाई करना है। यहाँ पर फाइनली जो होस्ट सेल होगी हमारी, जहाँ पर हम जीन ऑफ इंटरेस्ट को भेजना चाहते हैं, वो एक बैक्टीरियल सेल नहीं है, बल्कि इस प्लाज्मिड के केस में वो एक प्लांट सेल है। ठीक है, तो Ti plasmid पे कभी-कभार इस तरह भी क्वेश्चन आ जाता है कि which plasmid is generally used for transforming the plant cells, तो वहाँ पर आपका आंसर होगा Ti plasmid या इसके बैक्टीरिया का नाम गिवन होगा Agrobacterium tumefaciens. ठीक है, तो पहले हम इस Ti plasmid का स्ट्रक्चर समझ लेते हैं, फिर हम देखेंगे कि इस Ti plasmid में ऐसी क्या खास बात है या इस बैक्टीरिया में ऐसी क्या खास बात है कि बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने इसे ही चूज़ किया for transformation of plant cells, और फिर हम पढ़ेंगे कि कैसे ये प्लांट सेल्स को ट्रांसफॉर्म करता है। ठीक है, क्लियर। चलिए, तो सबसे पहले Ti plasmid क्या होता है, इसका जो नाम है बच्चों, it stands for tumour inducing plasmid. आप कहेंगे मैम ये तो ऐसा लग रहा है हम डिजीज़ के चैप्टर में पहुंच गए। बिल्कुल बच्चों, यहाँ पर पहले आपको इस प्लाज्मिड का मैकेनिज्म समझने से पहले, इसको Biotechnology में कैसे यूज़ करते हैं उससे पहले आपको ये पढ़ना है कि ये जो प्लाज्मिड है, जिस बैक्टीरिया में ये होता है, वो बैक्टीरिया एक्चुअली एक पैथोजेनिक बैक्टीरिया है बच्चों, है ना। वो प्लांट्स में एक डिजीज़ कॉज करता है, ट्यूमर क्रिएट करता है प्लांट्स में, इसीलिए उस बैक्टीरिया के प्लाज्मिड का नाम ही है ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। और क्योंकि इसके डिजीज़ करने का तरीका इतना यूनिक है जिसे बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने इम्प्रेस किया कि क्यों ना हम इस बैक्टीरिया को यूज़ करें एज अ Cloning vector. ठीक है, वो इसके डिजीज़ कॉजिंग मैकेनिज्म की वजह से बायोटेक्नोलॉजिस्ट इसकी तरफ अट्रैक्ट हुए, वरना तो दुनिया में बहुत सारे पैथोजेनिक बैक्टीरिया हैं, हर किसी को Biotechnology में as a Cloning vector use कर लो, बट ऐसा नहीं है, सिर्फ कुछ पर्टिकुलर बैक्टीरिया को ही यूज़ किया जा सकता है। क्यों, वो हम अभी देखेंगे यहाँ पर। ठीक है, क्लियर। तो इसका फुल फॉर्म हो गया, it is a tumour inducing plasmid. ठीक है, क्या है ये plasmid? It is a, it is a native plasmid. ये एक नेचुरल प्लाज्मिड है या यू में से नेटिव प्लाज्मिड है। किसका बच्चों? It is a native plasmid of a pathogenic bacterium. एक पैथोजेनिक, क्लियरली इस, इसके हर एक वर्ड पे ध्यान दीजिएगा। A pathogenic bacterium, pathogenic bacterium कौन सा बैक्टीरिया है वो बच्चों? वो है एग्रोबैक्टीरियम tumefaciens. दूसरे कलर से लिख देते हैं हम जिससे हमारा ध्यान जाएगा। आप लोग भी, मैंने आपको क्या रखा है नोट्स बनाते वक्त इस तरह की चीज़ें करिए। Agrobacterium tumefaciens, okay, tumour create करने वाला बैक्टीरिया, ट्यूम एग्रोबैक्टीरियम साइंटिफिक नेम है, सेपरेटली अंडरलाइन कर दिया हमने, कैपिटल स्मॉल वो सब बातें हम हमेशा ध्यान रखते हैं। सो, ये इन बैक्टीरिया में प्रेजेंट एक नेचुरल प्लाज्मिड है और ये बैक्टीरिया क्या है, क्यों ये पैथोजेनिक बैक्टीरिया है? Uh, it is a natural plasmid of a pathogenic bacterium Agrobacterium tumefaciens which cause, which causes a disease in dicot plants. ठीक है, एनसीईआरटी में क्लियरली लिखा है कि ये डाइकॉट प्लांट्स को डिजीज कॉज करता है। इन डाइकॉट प्लांट्स कौन सी डिजीज कॉज करता है? That is crown gall tumour. इसका नाम बड़ा, अ, स्पे-, अ, स्पेशल सा है, क्राउन गॉल ट्यूमर। ठीक है, इसका मतलब आपको ज़्यादा डिटेल में इसके नहीं जाना, बस सिंपली इतना समझ लीजिए कि ये प्लांट्स में, अ, जब ट्यूमर क्रिएट करता है तो वो जो ट्यूमर्स हैं वो ऐसे छोटे-छोटे प्रोजे-, प्रोजेक्शंस की तरह प्लांट के ट्रंक पे या प्लांट की रूट में ये ट्यूमर क्रिएट करता है। ये सॉइल में रहने वाला बैक्टीरिया है नॉर्मली, ठीक है, it is a soil bacterium. तो जब भी इसको कभी प्लांट, अ, प्लांट पे कोई इंजरी हो जाए, किसी भी वजह से कोई कट लग जाए, कोई वुंड हो जाए, तो उसके थ्रू ये प्लांट में एंटर कर जाता है। जनरली रूट्स में एंटर करता है, कभी कभार ट्रंक तक भी पहुँच जाता है और फिर प्लांट सेल्स को इन्फेक्ट कर देता है और प्लांट सेल्स में जाकर एक ट्यूमर क्रिएट कर देता है which is called crown gall tumour. वो ऐसे छोटे-छोटे क्राउन्स की तरह, छोटे-छोटे गॉल्स की तरह दिखाई देता है वो tumour, that's why it is called crown gall tumour. ठीक है, ये ट्यूमर कैसे क्रिएट करता है और उस ट्यूमर को क्रिएट करने में Ti plasmid का क्या रोल है, ये हमें यहाँ पर समझना है। ठीक है, क्लियर। तो, अ, ये इसका एक सिम-, अ, सिंपल सा इंट्रोडक्शन हो गया। अब ये क्राउन गॉल ट्यूमर क्रिएट कैसे कर रहा है, ठीक है, वो हम इसका मैकेनिज्म यहाँ पे समझेंगे। पहले आप इसको नोट डाउन करिए, ठीक है, इसे नोट कर लिया। अच्छा चलो, उस, उस मैकेनिज्म में जाने से पहले मैं आपको एक बार Ti plasmid का स्ट्रक्चर भी यहाँ पे बता देती हूँ बच्चों कि ये T I, Ti plasmid क्या है, क्या, क्या मतलब ज़्यादा डिटेल में नहीं, बहुत शॉर्ट में। जैसे कि कोई भी प्लाज्मिड होता है, ये भी एक double stranded circular DNA molecule है, ठीक है। इसमें ये मान लीजिए इसका ओराई है, ठीक है, ओराई आपको पता है that is required for the origin of replication, ठीक है। ये एक यहाँ पे इसकी स्पेशल सीक्वेंस होती है, जो कि कहलाती है vir region. Vir stands for virulence. ये जो विर रीजन है बच्चों इसका, ये क्या करता है, it codes for, it codes for some proteins, some proteins, some virulent proteins you can write, क्योंकि ये वायरुलेंट, वायरुलेंट वर्ड का मतलब आप समझते हैं ना, पैथोजेनिक नेचर। तो इस, ये जो बैक्टीरिया के अंदर जो प्लाज्मिड है, ये प्लाज्मिड क्या करता है, इट कोड, इस प्लाज्मिड में ये जो रीजन है, इस रीजन से कुछ ऐसी प्रोटीन्स बनती हैं जो बैक्टीरिया के अंदर जाकर, इसको वायरुलेंट मतलब इसके पैथोजेनिक नेचर में हेल्प करती हैं, यूँ समझ लीजिए आप, ठीक है। It codes for some virulent vir proteins, it codes for some vir proteins, ठीक है, vir proteins, and help in, help in entry of T DNA into plant cell. अब ये टी डीएनए क्या होता है, वही इस प्लाज्मिड का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। देखिएगा ज़रा, ये जो पार्ट है इसका, इस टी आई प्लाज्मिड पर, अगर ये हमारा टी आई प्लाज्मिड है बच्चों, तो इस टी आई प्लाज्मिड पर यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्वेंस होती है, ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्वेंस होती है। ये जो मैंने एक बड़ी सी सीक्वेंस बनाई है, this is called T D N A. इस इतने से सेगमेंट को टी डी एन ए कहा जाता है। टी आई प्लाज्मिड और टी डी एन ए में फ़र्क है। T I plasmid is the whole plasmid और इसकी वो पर्टिकुलर सीक्वेंस जो ट्यूमर कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, that is called T D N A. तो टी डी एन ए क्या करता है, it is responsible to produce tumour in plant cells, ठीक है, एक तो ट्यूमर प्रोड्यूस करता है and code for, it codes for some proteins essential for growth of bacteria, essential for growth of bacteria, ठीक है, बैक्टीरिया की ग्रोथ में हेल्प करता है। जब बैक्टीरिया प्लांट सेल में एंटर कर जाता है ना, तो वो प्लांट सेल्स पर इस तरह अटैक करेगा कि प्लांट सेल्स से अपने ज़रूरत की प्रोटीन्स बनवा बनवा के लेगा, खुद नहीं बनाएगा, खुद आलसी है, खुद के पास सब कुछ है। जब ये T I plasmid already bacterial cell में है तो उसको खुद ही बना लेनी चाहिए थी अपने ज़रूरत की प्रोटीन, बट नहीं, उसने कहा भाई मैं तो नहीं बनाऊंगा, मैं तो किसी और पर अटैक करके उससे बनवाऊंगा। तो जब ये बैक्टीरिया प्लांट सेल में अटैक करता है तो प्लांट सेल में इस टी डी एन ए की हेल्प से क्या करवाता है, अपने ज़रूरत की प्रोटीन बनाता है और प्लांट सेल्स को ट्यूमरस सेल्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, क्लियर। तो और दूसरी बात ये भी ध्यान रखिएगा बच्चों कि टी आई प्लाज्मिड, ये जो हमने डायग्राम बनाया है, ये लेबोरेटरी में कोई आर्टिफिशियली कंस्ट्रक्टेड वायरस वेक्टर नहीं है, ये एक नेचुरल वेक्टर है, एक नेचुरल प्लाज्मिड है, बस इसमें थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस करने होते हैं जिससे इसको as a cloning vector use किया जा सके। अदरवाइज ये as it is Agrobacterium tumefaciens से निकाला गया प्लाज्मिड है। थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस बट ऑब्वियस इसमें करने पड़ेंगे, ठीक है, क्लियर। टी आई प्लाज्मिड का स्ट्रक्चर्स में बस तीन मेन सीक्वेंसेज याद रखिएगा आप, ठीक है। और बाकी प्लाज्मिड से इसलिए डिफर है ये जो बाकी दो प्लाज्मिड पढ़े हमने, क्योंकि यहाँ पर हम इस पर्टिकुलर सीक्वेंस को यूज़ करेंगे फॉर the transformation, ठीक है। इसको लिखिए आप फटाफट से, फिर हम पहले पढ़ेंगे इसका मैकेनिज्म कि ये कैसे डिजीज कॉज कर रहा है plant cell में। डन, ओके, ठीक है। देखिए तो नेक्स्ट आपने डायग्राम बना लिया Ti-Plasmid का नोट्स में। अब आप लिखेंगे how it causes disease, how it causes disease. इस मैकेनिज्म को समझिएगा। देखिए सबसे पहले ये हो गया हमारी बैक्टीरियल सेल, ठीक है। ये बैक्टीरियल सेल का ओरिजिनल इसका क्रोमोसोमल डीएनए है जो कि हर बैक्टीरियल सेल में होता है, ठीक है, कंफ्यूज तो नहीं होंगे, जेनेटिक डीएनए। और ये जो है ये रहा इसका प्लाज्मिड, ठीक है, जिस पर हमने पढ़ा ओराई होता है, एक इसका विर रीजन होता है और एक इसका ये मेन टीडीएनए रीजन है, ठीक है। इससे हमें मेन मतलब है this is T DNA region, okay. ये कौन सा प्लाज्मिड है बच्चों? Ti-Plasmid। और ये जो मैंने सेल बनाई है ये कौन सी सेल है? This is Agrobacterium tumefaciens, ठीक है, this is Agrobacterium tumefaciens. Clear? ये बैक्टीरियल सेल ड्रॉ की है हमने, this is a bacterial cell. Clear? ठीक है। अब क्या होगा, अब ये कैसे plant cell पर अटैक करेगा देखना कि ये क्या करता है, जब ये किसी भी plant cell के कांटेक्ट में आता है जो कि इंजर्ड है, ठीक है, तो when bacteria comes in contact with injured plant cell, injured plant cell, वो रूट में हो सकती है, ट्रंक पे हो सकती है, ठीक है। तो क्या होता है, जब वो इंजर्ड plant cell के कांटेक्ट में आता है बैक्टीरिया, तो ये बैक्टीरिया plant cell से अटैच हो जाता है जस्ट लाइक वायरसेस, और अपने इस स्पेशल सेगमेंट को, इसका ये जो टीडीएनए है ना, इसको कॉपी करके plant cell में एंटर करा देता है। देखो कैसे, समझना ध्यान से कि ये मान लीजिए, पहले हम लिख देते हैं कि जैसे ही ये इंजर्ड plant cell के कांटेक्ट में आता है तो ये क्या करता है, it deliver its T DNA segment, पूरे के पूरे प्लाज्मिड को अंदर नहीं भेजेगा, सिर्फ टीडीएनए सेगमेंट को भेजेगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। It deliver its T DNA segment into plant cell after its replication. अब बट ऑब्वियस खुद के टीडीएनए को तो कट करके भेजेगा नहीं, तो ये टीडीएनए को, अब आप कहेंगे मैम प्लाज्मिड जब रेप्लिकेट करेगा तो पूरा करेगा, टीडीएनए कैसे अकेला रेप्लिकेट कर रहा है? तो बच्चों एक आप लोगों ने जेनेटिक्स में रेप्लिकॉन वर्ड पढ़ा, और replicon means unit of replication, कोई भी वो पार्ट जो रेप्लिकेट कर सके। तो यहाँ पर बैक्टीरिया में कि इस प्लाज्मिड में ये कैपेसिटी होती है कि ये अपने इस रीजन को भी अलग से रेप्लिकेट कर सकता है, इसमें अलग-अलग रेप्लिकॉन्स होते हैं, ठीक है। तो ये अपने टीडीएनए के रीजन को ही सिर्फ रेप्लिकेट करेगा और वो जो रेप्लिकेटेड कॉपी बनाएगा उसको plant cell में भेज देगा, ठीक है। तो it deliver its T DNA segment into plant cell after replication.
ठीक है, after replication and attach this piece, ये जो पीस प्लांट सेल में गया ना, attach this piece with DNA of plant cell, with DNA of plant cell. Plant जैसे वायरस करते हैं सेम हुआ ना, इंटीग्रेशन हो गया। पहले वायरस ने अपने जेनेटिक मटेरियल को सेल में भेजा और सेल के जीनोम के साथ जाके वो अटैच हो गया। तो वही बस यहाँ पे बैक्टीरिया क्या कर रहा है, अपने मेन जेनेटिक मटेरियल को नहीं भेज रहा, अपने प्लाज्मिड के टी डीएनए सेगमेंट की कॉपी कर रहा है और उसको प्लांट सेल में भेज रहा है और प्लांट सेल के जीनोम से जाकर उसे अटैच करा रहा है with the help of some protein. जैसे हमने कहा ना कि यहाँ पर ये जो विर रीजन होता है तो ये कुछ ऐसी प्रोटीन्स बनाता है जो उसको अटैच, उसको उसमें एंटर कराने में, टी डीएनए को एंटर कराने में और उस होस्ट सेल से अटैच करने में हेल्प करे। ठीक है, क्लियर। तो डिलीवर इट्स, समझ रहे हैं आप, it deliver its T DNA segment into the plant cell after its replication and attach this piece with the DNA of plant cell. ठीक है, तो देखें ज़रा क्या हुआ, कैसे होगा। ये मान लीजिए हमारी प्लांट सेल है, ये हम यहाँ पर प्लांट सेल बना लेते हैं, हम्म, और ये हुआ हमारा बैक्टीरिया, ये आपकी बैक्टीरियल सेल है। ओके, तो बैक्टीरियल सेल क्या कर रही है, इसको थोड़ा सा प्लांट सेल के और पास बनाना पड़ेगा क्योंकि ये अटैच हो चुका है इससे। तो ये जो हमारी बैक्टीरियल सेल है ये अटैच हो गई, जैसे कॉन्जुगेशन नहीं करते बैक्टीरिया, समवॉट वैसे समझ लो कि उसने प्लांट सेल के साथ अटैचमेंट शो कर दिया। ठीक है, ये है आपकी प्लांट सेल, ये प्लांट सेल का न्यूक्लियस है, ठीक है, ये प्लांट सेल का खुद का डीएनए है। ओके, और यहाँ पर ये जो बैक्टीरिया है ये इसका क्रोमोसोमल डीएनए है, ये बैक्टीरिया का टीआई प्लाज्मिड है। इसको मैं ऐसे बना देती हूँ कि इसका टी डीएनए हम इस तरफ ले लेते हैं, ये मान लीजिए इसका टी डीएनए है। ठीक है, तो ये क्या कर रहा है, इस टी डीएनए को सिर्फ इस टी डीएनए की कॉपी क्रिएट कर रहा है। ये इसने अपने टी डीएनए की कॉपी क्रिएट कर दी। ठीक है, this is T DNA, clear, वो हम लिख चुके हैं यहाँ पे। और फिर इस टी डीएनए को इंट्रोड्यूस कर रहा है, भेज रहा है प्लांट सेल में अलॉन्ग विद सम प्रोटीन्स, कुछ प्रोटीन्स भी यहाँ पर जा रहे हैं। और ये जो टी डीएनए है ये न्यूक्लियस में जाकर प्लांट का जो क्रोमोसोम है उससे कहीं भी जाकर जहाँ भी इसे अटैच होना है वहाँ पर जाकर किसी भी एक डीएनए पर अटैच हो जाएगा। तो ये प्लांट, प्लांट सेल में टी डीएनए का इंसर्शन हो गया। ठीक है, यहाँ हम लिख देते हैं क्या हुआ यहाँ पर, insertion of T DNA into genome of plant cell, into genome of plant cell. Plant यहाँ पे होस्ट है कि नहीं, है ना, तो होस्ट की प्लांट सेल, होस्ट के जीनोम से इसने अपने टी डीएनए को अटैच कर दिया। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है यहाँ पे? थोड़ा सा डायग्राम हम सही से बना देते हैं, I think आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं हो जिससे आगे। मैं अभी एक ही ये मान लीजिए अलग-अलग डीएनए है प्लांट सेल के, ठीक है। तो यहाँ पर इस डीएनए पर हमने इस टी डीएनए को अटैच कर दिया, ठीक है, क्लियर, लाइक दिस, ठीक है। और ये हमने लिख दिया insertion of T DNA into genome of plant cell, ठीक है। तो आपको पता ही है कि न्यूक्लियस में पोर्स होते हैं, डबल मेम्ब्रेनस होता है nucleus, that you all know, clear. तो समझ आया आपको इसने क्या किया। अब ये डिजीज कैसे कॉज कर रहा है? अब इसने क्या किया, जब प्लांट सेल में खुद नॉर्मली बैक्टीरिया कैसे डिजीज कॉज करते हैं, नॉर्मली बैक्टीरिया जब किसी होस्ट पर अटैक करते हैं तो या तो टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं या उससे नरिशमेंट लेते हैं, उसी का नरिशमेंट जैसे हमारी इंटेस्टाइन की वॉल से अटैच हो जाते हैं। इस तरह का डिलीवरिंग मैकेनिज्म तो हमने किसी बैक्टीरिया में पढ़ा नहीं ज़्यादातर, है ना। तो यहाँ पर यही इसकी खास बात है बच्चों, जिसे बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने इसकी तरफ अट्रैक्ट किया कि ये कोई टॉक्सिन प्रोड्यूस करके होस्ट को नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि ये क्या करता है, ये अपने एक सेगमेंट ऑफ डीएनए की कॉपी करता है which is the T DNA, और उस टी डीएनए को just like viruses plant cell में भेजकर प्लांट सेल के मेन जीनोम से अटैच करके इस प्लांट सेल को डायरेक्ट करता है कि अब तुम मेरा काम करो, अब तुम मेरे अंडर में हो। इस प्लांट सेल को कहता है कि अब तुम्हें वो करना पड़ेगा जो मैं कहूँगा। क्यों? क्योंकि इस प्लांट सेल के डीएनए में इसका डीएनए अटैच हो चुका है। और क्या करवाता है ये टी डीएनए, देखिएगा, ये जो T DNA plant cell में गया, ये दो चीज़ें करने के लिए प्लांट सेल्स को डायरेक्ट करता है। This T DNA direct plant cells, they direct plant cells to produce, to produce, ठीक है, दो चीज़ें प्रोड्यूस करवाता है ये प्लांट सेल्स में। एक तरफ तो ये जो टी डीएनए की सीक्वेंस होती है ना, आपके कोर्स में डिटेल में नहीं है, बट इस टी डीएनए के सीक्वेंस पर ऑक्सिन प्रोड्यूसिंग रीजन्स होते हैं, साइटोकाइनिन प्रोड्यूसिंग रीजन्स होते हैं। जो प्लांट हार्मोन्स है ना, सेम वैसे ही प्लांट हार्मोन बनाने की कोडिंग सीक्वेंसेस इनके पास होती हैं, ठीक है। और प्लस एक इसके पास प्रोटीन्स बनाने की सीक्वेंस होती है, ओपाइन प्रोटीन्स, ठीक है। तो ये दो काम करता है टी डीएनए। एक तरफ तो क्या करता है, it produce direct plant cells to produce auxin and cytokinin. थोड़ा स्पेस कम है बच्चों, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन, ठीक है। और ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन अगर प्लांट सेल में प्रोड्यूस होंगे तो उनकी डिवीजन रेट बढ़ जाएगी। क्या इलेवेंथ में आप फाइटो हार्मोन्स पढ़ चुके हैं, अगर डिवीजन रेट बढ़ जाएगी तो ये प्लांट सेल फटाफट फटाफट मल्टीप्लाई करेंगी, और अगर जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करेंगी तो जितनी ज़्यादा प्लांट सेल्स मल्टीप्लाई करेंगी सब में ये टी डीएनए जाएगा, उतने ही ज़्यादा क्या होगा, क्यों करा इसने ऐसा, उतने ही ज़्यादा इसके ज़रूरत की प्रोटीन बनेगी, क्योंकि this T DNA auxin और साइटोकाइनिन प्रोड्यूस करने के साथ साथ this T DNA also produce some proteins, हमने अभी पहले लिखा था ना, which are essential for the growth of bacteria. तो वो कौन सी प्रोटीन्स होती हैं बच्चों, एक तरफ तो ये ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन प्रोड्यूस करता है और दूसरी तरफ इट प्रोड्यूस ओपाइंस। आप नाम याद रख, रखना चाहें तो रख सकते हैं, वरना सिर्फ याद रख लेना, it produce some proteins. NCERT में बस इतना ही लिखा है कि it produce some proteins which help to which help in the growth of bacteria, ठीक है। तो ये जो ओपाइंस हैं, ये आपको विजिबल है, यस, बट इसके नीचे अगर हम और लिखेंगे तो आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। तो आप, अ, इसी के साथ लिख दीजिए, ये जो ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन है, ठीक है, it create tumour, it create tumour. और ये जो ओपाइंस हैं ये क्या कर रहे हैं बच्चों, ओपाइंस क्या करते हैं, जस्ट अ मिनट, जब तक नोट्स प्रॉपरली नहीं बनाएँगे तो आप जब बाद में रिवीजन करेंगे तो सब कुछ हौच-पौच हो जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो ओपाइंस हैं they help in growth of bacterial cells. तो अल्टीमेटली बैक्टीरियल सेल्स को क्या हुआ, इस पूरे मैकेनिज्म से फ़ायदा हुआ। अब आप एक बात बताओ, बैक्टीरिया खुद तो सिंगल सेल्ड है ना, वो खुद की सेल में तो ट्यूमर क्रिएट कर नहीं सकता, खुद की सेल्स को इतना तेज़ी से मल्टीप्लाई नहीं करवा सकता यहाँ पे ट्यूमर की तरह कि जल्दी जल्दी अपने ज़रूरत की प्रोटीन बनाए। और वैसे भी ये थोड़ा लेजी है, इसको ये काम किसी और से करवाना है, वरना फिर ये पैथोजेनिक क्यों होता। अगर ये अपने सारे काम खुद ही कर लेता तो फिर ये पैथोजेनिक नहीं है, फिर तो ये सेल्फ, अ, फ्री लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, क्योंकि ये प्लांट सेल में जाकर अपनी ही टी डी एन ए को प्लांट सेल के डी एन ए में इंसर्ट कर रहा है। चलो वायरस में तो माना कि वायरस ए सेलुलर होते हैं इसलिए ऐसा करते हैं, बट यहाँ पे यूँ समझ लीजिए बैक्टीरिया एक लेजी बैक्टीरिया है, इसके पास जीन होते हुए भी ये उस जीन से खुद काम नहीं कर रहा, खुद की एनर्जी वेस्ट नहीं कर रहा, क्योंकि आपको पता है, अ, प्रोटीन्स वगैरह बनाने में एनर्जी वेस्ट होती है, बल्कि ये as a energy source plant cells को यूज़ कर रहा है। प्लांट सेल्स में अपने डीएनए को भेज दिया, इसके पास सब कुछ था बनाने के लिए बट इसने खुद नहीं बनाया। प्लांट सेल्स में अपने डीएनए के सीक्वेंस को भेज दिया और प्लांट सेल्स जो में जो एनर्जी, प्लांट सेल को जो भी फूड न्यूट्रिएंट जो भी अवेलेबल है उन एनर्जी को यूज़ करके प्लांट सेल मल्टीप्लाई करेंगी। उनको क्या पता कि टी डीएनए है, और क्योंकि उनका काम तो डीएनए को ट्रांसक्रिप्ट और ट्रांसलेट करना है, तो वो इसकी हेल्प से इस, इस, अ, टी डीएनए से क्या बनाएँगी, ऑक्सिन साइटोकाइनिन बनाना शुरू कर देंगी, जिससे उनका ग्रोथ बढ़ जाएगी। बट यहाँ पे ग्रोथ का मतलब प्लांट की ग्रोथ नहीं है, ये ट्यूमरस ग्रोथ है। आप कैंसर बढ़ चुके हैं, पहले मैं पढ़ा चुकी हूँ आप लोगों को, मैंने आपको बताया था कि ट्यूमर सेल्स की क्या खासियत होती है। Tumour cells are immature cell, जो कि इतना तेज़ी से डिवाइड करती हैं कि वो मैच्योर या डिफ्रेंशिएट नहीं हो पाती। यानी अगर प्लांट का जिस रीजन में ये ट्यूमर क्रिएट हो रहा है उस रीजन में अगर बहुत सारी सेल्स बन गई हैं तो वो सेल्स अब प्लांट के किसी काम की नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सेल्स कोई फंक्शन नहीं कर रही हैं, उनका फंक्शनल डिफ्रेंसिएशन नहीं हो रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ क्या कर रही हैं, डिवाइड करने में सारी एनर्जी वेस्ट कर रही हैं। और ऊपर से एक दूसरा नुकसान क्या पहुंचा रही हैं वो ट्यूमर सेल्स, कि उन ट्यूमर सेल्स में जो टी डी एन ए की सीक्वेंस है वो ओपाइन नाम के कुछ प्रोटीन्स बना रही हैं, जो ओपाइन इन सेल्स में बन के वापस से इन बैक्टीरियल सेल्स में चले जाते हैं और बैक्टीरियल सेल्स को न्यूट्रिशनल सोर्स की तरह काम करते हैं, जिससे बैक्टीरियल सेल्स की ग्रोथ होती है। तो अल्टीमेटली बैक्टीरिया के तो मज़े हो गए, उसको तो प्लांट सेल्स की एनर्जी के थ्रू खुद की ज़रूरत की चीज़ें मिल गई, और प्लांट सेल बेचारी बीमार हो गई क्योंकि वहाँ पे ट्यूमर क्रिएट हो गया। एक तो वो बेकार है, ऊपर से प्लांट की एनर्जी वेस्ट हो रही है, तो धीरे-धीरे प्लांट क्या होगा, डैमेज होता जाएगा, और ऊपर से उस ट्यूमर की वजह से आसपास कुछ ब्लॉकेज भी तो होगा जिसकी वजह से, अ, सप्लाई वगैरह प्रॉपरली उन पार्ट्स को नहीं हो पाएगी। ठीक है, क्लियर। तो ये इस प्ला-, अ, इस बैक्टीरिया का डिजीज कॉजिंग मैकेनिज्म है। अगर ये आपको समझ में नहीं आएगा तो फिर ये Cloning vector की तरह कैसे यूज होता है ये बात भी समझ नहीं आएगी। मैं कुछ भी आपको बहुत ज़्यादा आउट ऑफ एनसीईआरटी नहीं पढ़ा रही हूँ बच्चों, ये सारी चीज़ें एनसीईआरटी में दी, बट बस एक स्टेटमेंट एनसीईआरटी में बस एक स्टेटमेंट लिख दिया कि Ti-Plasmid क्या करता है, किस तरह वो ट्यूमर क्रिएट करता है, अब उसको हमने थोड़ा सा इलेबोरेट करके समझ लिया, नथिंग एल्स। ठीक है, तो जो चीज़ वहाँ एक पैराग्राफ में दी है ना, वो एक पैराग्राफ ही अपने आप में बहुत बड़े, बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करता है, बस उन्हें समझना आना चाहिए, इट रिक्वायर एक्सपीरियंस। ठीक है, क्लियर। तो ये समझ में आया आपको, इसको नोट डाउन करिए। फिर मैं आपको बताऊंगी, हाँ, जैसे हमने यहाँ पर हेडिंग लिखी है how it causes disease, इसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे what biotechnologist done with this bacteria. उन्होंने ऐसा क्या किया इस बैक्टीरिया में जिसकी वजह से हमने इस पैथोजेनिक बैक्टीरिया को, ये तो भाई आप, अब आप कहेंगे मैम आप कह रहे हैं इसको वेक्टर की तरह यूज़ करते हैं, तो ये तो डिजीज़ करता है, अगर हम इस बैक्टीरिया को एज अ वेक्टर घुसा देंगे plant cell में तो ये तो plant cells को बीमार कर देगा, फिर उससे फ़ायदा क्या हुआ, हमारा डिज़ायर्ड जीन चला भी गया तो, तो नहीं। यहाँ पर हम पहले बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने क्या किया, पहले इस बैक्टीरिया को नॉन पैथोजेनिक फॉर्म में कन्वर्ट किया और फिर उसको इंट्रोड्यूस कराया plant cells को ट्रांसफॉर्म करने में। तो वो कैसे किया वो हम अभी समझते हैं। इसका स्नैपशॉट लीजिए आप लोग, जिससे आप बाद में नोट्स में लिख सकें, इसलिए लेना होता है स्नैपशॉट। ठीक है, यहाँ ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन के नीचे मैंने लिखा है बच्चों क्रिएट ट्यूमर। ठीक है, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन, ये फिर आपको बाद में आप कंफ्यूज हो जाएंगे जब आप नोट्स बनाएंगे, थोड़ा ऊपर लिख देते हैं हम इसको, auxin and cytokinin create tumour. अब ठीक है, now it is visible. Hmm, yes, इसका स्नैपशॉट लीजिए। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, हम इसको रब कर देती हूँ मैं। अच्छा, एक चीज़ और बच्चों, ये जो डायग्राम अभी आपने बनाया ना, उस डायग्राम के नीचे एक नोट डाल के लिखिए कि, अ, जो टी, ये जो Agrobacterium tumefaciens है, इसकी इस प्रॉपर्टी की वजह से, क्योंकि ये प्लांट को कैसे डिजीज़ करता है, by delivering its piece of DNA, तो एक तरह से ये प्लांट में जेनेटिक इंजीनियरिंग नहीं कर रहा क्या, ये तो पहले से ही नेचुरल जेनेटिक इंजीनियर है प्लांट्स का, हमने तो बाद में सब इनोवेट करके हमारी जेनेटिक इंजीनियरिंग ब्रांच बनाई है, तो ऑलरेडी plant cells में transformation कर रहा है। अब वो बात अलग है कि वो transformation plant cells के लिए डिजायर्ड नहीं है, अनडिजायर्ड है, बट इसने एक तरह से plant cells के जीनोम में एक नया जीन तो ऐड किया ही ना। तो इसलिए, अ, जो आपने अभी डायग्राम बनाया उसके बाद आप नोट डाल के लिखेंगे, अ, since Agrobacterium, since Agrobacterium deliver its piece of DNA into plant cell, into plant cell, and transform them, है ना, उनका ट्रांसफॉर्मेशन कर दिया। Hence it is called, hence it is called, क्या कहते हैं बच्चों इसको? It is called natural genetic engineer, natural genetic engineer of plant cells या ऑफ प्लांट। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आता है NEET में, बोर्ड्स में कि which bacteria is also known as natural genetic engineer of plant and why, तो दोनों का आंसर यहाँ पे गिवन है। ठीक है, पूरा नाम नहीं लिखा मैंने, एग्रोबैक्टीरियम लिखा है, इसकी कई सारी स्पीशीज होती हैं, we are discussing about tumefaciens. ठीक है, क्लियर, ये लिख लिया आप लोगों ने, इसे आपको चार्ट के बाद नोट डाल के लिखना है। ठीक है, इसका भी स्नैपशॉट ले लीजिए। अब मैं आपको बता रही हूँ कि एग्रोबैक्टीरियम को कैसे, जो इसकी नेचुरल प्रॉपर्टी है, ये खुद ही जेनेटिक इंजीनियर है, तो, अ, Biotechnology ने सोचा कि हम इस जेनेटिक इंजीनियर को खुद के लिए यूज़ कर लेते हैं। ह्यूमंस का तो काम ही ये है किसी भी चीज़ को खुद के फ़ायदे के लिए यूज़ करना। ठीक है, तो इसको लिख लिया आपने। ठीक है, तो कैसे उन्होंने इसको कन्वर्ट किया देखिएगा, what biotechnology is done with this plasmid. Next हमारी ज-, जैसे आपने हेडिंग डाली थी how it, uh, cause disease, वैसे ही आप नेक्स्ट हेडिंग डालिए what biotechnologist done with it, क्या किया उन्होंने इसके साथ। ठीक है, तो देखिए, अ, क्या, अ, उन्होंने किया बायोटेक्नोलॉजिस्ट ने कि दे मॉडिफाइड, एनसीईआरटी में है ये भी चीज़ें, ठीक है, they modified Ti plasmid into cloning vector, उन्होंने टीआई प्लाज्मिड को Cloning vector में बदला। They modified Ti plasmid into cloning vector. कैसे बदला? अब उन्हें पता था कि जब तक टीआई प्लाज्मिड से टी डीएनए अटैच है तब तक वो डिजीज़ करेगा, तो उन्होंने उस टी डीएनए के सीक्वेंस को रिमूव कर दिया और उसी जगह पर एक हमारा डिजायर्ड जीन या जीन ऑफ इंटरेस्ट को ऐड कर दिया। तो क्या किया उन्होंने, into cloning vector by removing its T DNA, ठीक है, उसके टी डीएनए को रिमूव किया, removing its T DNA and inserting gene of interest, inserting gene of interest इसी जगह पर जहाँ से टी डीएनए रिमूव किया था ना। तो आप सोचो अगर टी डीएनए रिमूव हो गया तो ऑक्सिन साइटोकाइनिन को बनाने वाले जीन रिमूव हो गए, तो अगर plant cell में जाएगा तो ट्यूमर क्रिएट नहीं कर पाएगा, और प्लस, अ, plant cell में जाकर थोड़े दिनों में ख़त्म भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि टी डीएनए पर ही ओपाइन बनाने की सीक्वेंस थी, तो अब वो सीक्वेंस भी नहीं रही, ओपाइंस नहीं बनेंगे तो बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं होगी, तो अल्टीमेटली वो जो, अ, बैक्टीरिया है वो प्लांट्स के अंदर ग्रो नहीं कर पाएगा। लेकिन फिर फ़ायदा क्या मिला हमें? लेकिन जब हमने उसके टी डीएनए को हटाकर क्या किया, हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को ऐड किया ना, तो इससे हमने उसका जो डिलीवरी करने का मैकेनिज्म है, जो अपने जीन को डिलीवर करने का मैकेनिज्म है, उसे डिस्टर्ब नहीं किया। ये अभी भी it is still able to deliver its piece of DNA.
into the plant cell, क्योंकि मैंने आपको शुरू में बताया था कि इसका जो विर रीजन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है टी डी एन ए को भेजने के लिए, उसकी वजह से टी डी एन ए एंटर करता है। अब वो टी डी एन ए की जगह हमने चुपचाप, अ, होशियारी दिखाकर उसका, अ, सीक्वेंस हटाकर हमारी सीक्वेंस ऐड कर दी, ठीक है। बट उससे हमने उसका वो मैकेनिज्म ख़त्म नहीं किया, डिलीवरिंग मैकेनिज्म वो वैसा का वैसा है, बस हमने उसके पैथोजेनिक जीन को, पैथोजेनिक सीक्वेंस को अपनी डिजायर्ड सीक्वेंस से रिप्लेस करा है। गेटिंग माय पॉइंट? तो हम क्या लिख रहे थे कि by removing its T D N A and inserting gene of interest, hmm, at this site, जहाँ पर, अ, टी डी एन ए था वहाँ पर क्या ऐड कर दिया हमने, gene of interest at this site and which, just a minute बच्चों, just a minute, which make the bacteria non pathogenic, है ना, विच कन्वर्ट भी लिख सकते हैं आप मेक की जगह, which convert the bacteria into non pathogenic form, into non pathogenic form, ठीक है, जिससे बैक्टीरिया किसमें कन्वर्ट हो गया, नॉन पैथोजेनिक फॉर्म में, बट, बट स्टिल एबल, हमने उसका मैकेनिज्म डिस्टर्ब नहीं किया, but still able to deliver, to deliver, अब लेकिन अब किसको डिलीवर करेगा ये, टी डी एन ए को या जीन ऑफ इंटरेस्ट को? टी डी एन ए को तो हम रिमूव कर चुके हैं, तो टी डी एन ए को कहाँ से इंटर, अ, डिलीवर करेगा? So but still able to deliver gene of interest, gene of interest into plant cells. समझ आया क्या किया? और जब इस तरीके से किसी वेक्टर को यूज़ करते हैं ना बच्चों कि उसकी पैथोजेनिक कैपेसिटी को ख़त्म करके उस जीन को हटाकर हम हमारा जीन उसकी जगह लगा देते हैं और फिर उसे वेक्टर की तरह यूज़ करते हैं, तो इस तरह के वेक्टर्स को कहा जाता है disarmed pathogen vector. Very very important term. जो आप Cloning वेक्टर्स में रेट्रोवायरसेस पढ़ेंगे, बैक्टीरियोफेजेस पढ़ेंगे ना, वो भी एक तरह के Disarmed pathogen vector हैं, क्योंकि आपको पता है bacteriophage is a pathogen for bacterial cells, retroviruses are pathogen for plants and animals. तो वहाँ पर भी हम सेम मैकेनिज्म करेंगे, उनकी उन सीक्वेंसेस को हटाएँगे जिसकी वजह से एक्चुअल में डिजीज़ होती है और उनकी जगह हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट लगाकर उनका इन्फेक्शन करा देंगे सोर्स सेल, अ, होस्ट सेल्स में, ठीक है। गेटिंग माय पॉइंट? तो, अ, यहाँ पर हम लिख देते हैं कि सच वेक्टर्स आर कॉल्ड, इस तरह के वेक्टर्स को क्या कहा जाता है, such vectors are called disarmed pathogen vectors. Very very important, disarmed pathogen, disarmed pathogen vectors, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप, ये इंपॉर्टेंट है, क्लियर। तो, अ, और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा यहाँ पे बच्चों कि जो टी आई प्लाज्मिड हम, अ, ये सब मॉडिफिकेशन कर रहे हैं ना टी आई प्लाज्मिड में, तो बट ऑब्वियस पहले हम इस टी आई प्लाज्मिड को बैक्टीरिया से निकाल रहे हैं, फिर उसमें जीन ऑफ इंटरेस्ट को ऐड कर रहे हैं, और वो जो रिकॉम्बिनेंट टी आई प्लाज्मिड है उसको डायरेक्टली प्लांट सेल में नहीं भेजना, उस Ti plasmid को पहले दोबारा से बैक्टीरियल सेल में रीइंट्रोड्यूस करना है, फिर उन बैक्टीरियल सेल्स का इन्फेक्शन प्लांट में कराना है। ठीक है, तो ये बात आप कैसे याद रखेंगे, इसलिए ये आप एक बार नोट कर लीजिए। इसके बाद मैं एक डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन से बताती हूँ कि कैसे आपने, अ, एग्रोबैक्टीरियम को जब Disarmed pathogen vector में कन्वर्ट किया तो कैसे आपने इसे यूज़ किया for transformation of plant cells. ठीक है, क्लियर? पहले आप ये लिख लीजिए what biotechnologist done with it. यहाँ पर आप बच्चों एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं जिससे आपको ये कंफ्यूजन नहीं हो कि जब उन्होंने इस जीन ऑफ इंटरेस्ट को ऐड किया ना एट दिस साइट, तो क्या हुआ, just a minute, at this site and reintroduce, uh, these modified plasmids into bacterial cells, reintroduced these modified plasmid, ये जो मॉडिफाइड प्लाज्मिड्स हैं इनको कहाँ रीइंट्रोड्यूस किया, इनटू बैक्टीरियल सेल्स। तो अब हम कह सकते हैं कि विच कन्वर्ट द बैक्टीरिया, है ना, क्योंकि आपने उनको बैक्टीरियल सेल्स में डाल दिया, तो which convert the bacterial cells into non pathogenic form. ठीक है, अगर कुछ बच्चों को हो जाता है कभी कभार पढ़ते वक्त कंफ्यूजन कि हम Ti plasmid पर सब कुछ कर रहे हैं तो फिर बैक्टीरिया का क्या रोल है, तो हम Ti plasmid को पहले बैक्टीरिया से निकाल रहे हैं, उसे मॉडिफाई कर रहे हैं, फिर दोबारा रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं बैक्टीरियल सेल्स में, और फिर उन बैक्टीरियल सेल्स को हम यूज़ करेंगे प्लांट्स को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। ठीक है, क्लियर? लिख लीजिए इसे। ठीक है बच्चों, नाउ लास्ट में हम देखते हैं कैसे ये ट्रांसफॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, तो जो हमारी नेक्स्ट, uh, सब हेडिंग है that is Agrobacterium mediated transformation. अब जब हम इसको उसमें बदल चुके हैं, किसमें, Disarmed pathogen vector में, तो कैसे हम इसकी हेल्प से ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे प्लांट सेल का। ये हेडिंग इस तरह की मैं इसलिए लिख रही हूँ जिससे आपको ये कंफ्यूजन ना हो कि हम डायरेक्टली Ti plasmid को प्लांट सेल में भेज रहे हैं, ऐसा नहीं है। Ti plasmid किसके अंदर है, बैक्टीरिया के अंदर, उस बैक्टीरिया से हम प्लांट सेल को मॉडिफाई करेंगे। ठीक है, एग्रो, इस तरह के ट्रांसफॉर्मेशन को you can say Agrobacterium mediated transformation. और ये किसका ट्रांसफॉर्मेशन है, बैक्टीरिया का तो नहीं है ना, किसका ट्रांसफॉर्मेशन है, प्लांट सेल्स का। आप प्लांट सेल्स में कुछ न्यू जीन्स ऐड करना चाहते हैं, आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड करना चाहते हैं, उसके लिए हेल्प ले रहे हैं आप एग्रोबैक्टीरियम की। ठीक है, तो देखें क्या कर रहे हैं हम इस टेक्निक में। सबसे पहले मान लीजिए ये हमारी, ये हमारा एग्रोबैक्टीरियम है, ये इसका क्रोमोसोमल डीएनए है, ये इसका Ti plasmid है। ठीक है, Ti plasmid, इस Ti plasmid पे जो हमारे काम की सीक्वेंस है that is this T DNA. Okay, तो हमने क्या किया, सबसे पहले इस Ti plasmid को बाहर निकाला। ठीक है, isolation of Ti plasmid, isolation of Ti plasmid, directly bacteria में रिमूव नहीं करते, पहले इस Ti plasmid को बाहर निकालते हैं बच्चों। ठीक है, अ, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाते हम डायग्राम, वरना फिर से हमें स्पेस की प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो ये हमारा हो गया Ti plasmid, Okay, इस Ti plasmid पर, अ, इसके साथ हमने एक ले लिया, ये हमारा foreign gene, gene of interest, ये हमारा फॉरेन डीएनए है जिसमें से हम जीन ऑफ इंटरेस्ट को कट करेंगे, ठीक है, जैसा हम पहले करते थे, ठीक है। और बट ऑब्वियस जिस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम इस फॉरेन डीएनए को कट करेंगे उस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की साइट इस टी डीएनए पर भी होनी चाहिए। ये क्या है, टी डीएनए है आपका ये वाला, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर है ना, आपको इतना डिटेल में जाना नहीं है, बट एक्चुअली ना Biotechnology में और भी कई सारे मेथड्स होते हैं, ज़रूरी नहीं है हमेशा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को यूज़ किया जाए। कई बार फॉरेन जीन्स को इंसर्ट करने के लिए मान लो उस पर्टिकुलर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की साइट यहाँ नहीं है, क्योंकि आर्टिफिशियली कंस्ट्रक्टेड वेक्टर तो है नहीं, तो नेचुरल वेक्टर है, तो कुछ और मेथड से भी हम उस जीन को ऐड कर सकते हैं, बट इतना डिटेल में नहीं जाना, फिर तो आप बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन जाएंगे, ठीक है। तो आपको अभी हम हमारे ही कॉन्सेप्ट पर रहते हैं जो हम नॉर्मली करते थे कि we cut the both DNA with same restriction enzyme, both DNA cut by same restriction enzyme, ठीक है, एंड, और मैं डायरेक्टली लिख देती हूँ, and link them with which enzyme, ligase enzyme, ठीक है। हम दो स्टेप अलग-अलग नहीं बना रहे जैसा पहले बना रहे थे, हमने एक साथ ही बता दिया। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट लगाया और लाइगेज से दोनों को लिंक कर दिया। तो जैसे ही ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड कट हुआ होगा, अब बट ऑब्वियस बच्चों यहाँ पर भी तो वो सब कंडीशंस हुई होंगी ना कि है ना चेक करेंगे कि किसमें ये जीन गया है, किसका सेल्फ लाइगेशन हो गया, वो सब चीज़ें करते हैं, बट वो हमें पढ़नी नहीं है, हम उसके कॉन्सेप्ट समझ गए हैं, कौन यहाँ पे सेलेक्टेबल मार्कर की तरह एक्ट करेगा, वो सब, अ, कॉन्सेप्ट्स में नहीं जाना, ना ही आपसे उस पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। सिर्फ आपको इतना सा ध्यान रखना है कि इसकी जो टी डी एन ए वाली सीक्वेंस है उस टी डी एन ए की जगह क्या ऐड हो गया है, उस टी डी एन ए की जगह आपका foreign gene, gene of interest add हो गया है। This is your gene of interest, ठीक है। और अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड हो गया है बच्चों, तो ये जो Ti plasmid है ये अब क्या है, ये Ti plasmid अब क्या है बच्चों, इसको मैं रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड कह सकती हूँ, बिल्कुल। So now it is a recombinant, recombinant Ti plasmid. और मुझे एक बात और बताओ साथ साथ में, क्या ये रिकॉम्बिनेंट Ti plasmid का हथियार मैंने छीन लिया डिजीज करने का, तो मैं इसको डिसआर्म्ड भी कह सकती हूँ ना, इसको हमने डिसआर्म्ड कर दिया है। अब डिजीज कॉजिंग जो सीक्वेंस है वो इसके पास नहीं है, ठीक है, क्लियर, डिसआर्म्ड। ओके, थोड़ा सा इसको सेट कर देते हैं जिससे आप इसको प्रॉपरली देख पाएँ। ओके, now it's good, ठीक है, क्लियर। चलिए अब क्या हुआ बताओ, अब क्या होगा, अब ये जो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है, मैंने आपको कहा ना कि वो सब प्रोसीजर होगा कि ये किन बैक्टीरिया, अ, कि ये, अ, जब हम वापस इसको एग्रोबैक्टीरियम में डालेंगे तो ये गया है या नहीं गया है, वो सब चेक कर लेंगे, बट वो सब हम पढ़ नहीं रहे हैं यहाँ पे। अब हम इस रिकॉम्बिनेंट Ti plasmid को इंट्रोड्यूस करेंगे वापस से, सीधा थोड़ी ना इन्फेक्शन कराना है। Now we introduce, introduce recombinant plasmids Recombinant plasmids into bacterial cells. दोबारा से जिस बैक्टीरियल सेल में से उनको निकाला था उन्हीं बैक्टीरियल सेल्स में इनको वापस डालेंगे। ठीक है, क्लियर। तो मान लीजिए ये हमारी बैक्टीरियल सेल थी, इस बैक्टीरियल सेल में ये इसका ओरिजिनल डीएनए था और अब जो टीडीएनए आया, हम सिर्फ वही वाला केस ले रहे हैं जिसमें हमारा फॉरेन जीन आया है, क्योंकि यहाँ पर हमें transformation का मैकेनिज्म समझना है, ना कि सेलेक्टेबल मार्कर्स का। ठीक है, क्लियर। तो ये आपका रिकॉम्बिनेंट टीआई प्लाज्मिड आ चुका है। ठीक है, ये क्या है, this is recombinant Ti plasmid, वैसे हमने यहाँ भी लिख दिया है। ठीक है, क्लियर। अब क्या करेंगे हम, ये जो बैक्टीरियल सेल्स हैं इनका जो कल्चर मीडियम होगा, इन बैक्टीरियल सेल्स को एक दूसरे कल्चर मीडियम में डालना है जिसमें हमने प्लांट सेल्स को कल्चर कर रखा है। भाई जो प्लांट सेल ऑलरेडी प्लांट जो एडल्ट प्लांट्स हैं उनमें तो कितना सा ट्रांसफॉर्म, उनमें तो कहाँ कहाँ जीन जाएगा। ट्रां-, जेनेटिक इंजीनियरिंग का पर्पस क्या होता है कि आप एक जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्रिएट करना चाहते हो जिसके हर सेल में आपका डिजायर्ड जीन हो, जिससे वो अपना प्रोडक्ट बनाए, या जो भी आपने मान लीजिए प्लांट के केस में क्या होता है, जैसे प्लांट सेल में जीन ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है बच्चों हमारा, मान लीजिए हाई यील्डिंग जीन, किसी वैरायटी का हाई यील्डिंग जीन हमें दूसरे प्लांट में इंट्रोड्यूस करना है, तो वो हाई यील्डिंग जीन हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट हुआ। या मान लीजिए कुछ प्लांट्स में ड्रॉट रेजिस्टेंस बहुत अच्छा है, तो ड्रॉट रेजिस्टेंस के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है वो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट हुआ, उसको हमने यहाँ पर ऐड किया है और उसको हम प्लांट सेल्स में भेजना चाहते हैं। ठीक है, क्लियर। तो अब ये जो, अ, आपके मॉडिफाइड बैक्टीरियल सेल्स हैं, इन बैक्टीरियल सेल्स को हम प्लांट सेल्स में कैसे इन्फेक्ट कराएंगे? हमारे पास टिश्यू कल्चर, हमारे पास प्लांट सेल्स का कल्चर मीडियम पे प्लांट सेल्स होनी चाहिए। जिस भी प्लांट को आप मॉडिफाई करना चाहते हो, जो भी डाइकॉट प्लांट, सोयाबीन का प्लांट है या कोई और प्लांट है जिसको भी आप मॉडिफाई करना चाहते हो, सनफ्लावर वॉट एवर, तो उसके मेरिस्टेमेटिक सेल्स कल्चर मीडियम पे होंगी और उन मेरिस्टेमेटिक सेल्स में आप इन मॉडिफाइड सेल्स को डाल दोगे, बैक्टीरियल सेल्स को। और जैसे ही ये बैक्टीरियल सेल्स उस कल्चर मीडियम में प्लांट सेल के कांटेक्ट में आएंगी तो क्या करेंगी, it start its mechanism to deliver its DNA. और थोड़ा सा आप चाहें तो वो जो प्लांट सेल्स हैं कल्चर मीडियम में उनको इंजर्ड कर सकते हैं, जिससे ये फटा, आपको पता है ना, ये इंजर्ड प्लांट सेल से जल्दी अटैच होता है और उनमें अपने डीएनए डिलीवरिंग मैकेनिज्म को शुरू कर देता है। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा बच्चों कि, अ, ये जो हमारी, अ, बैक्टीरियल सेल्स हैं, ठीक है, अ, these bacterial cells, these bacterial cells are allowed, are allowed to infect, किसमें इन्फेक्शन कराएंगे हम इनका, to infect plant cells in culture medium. ये प्लांट सेल्स कहाँ रखी हैं बच्चों, कल्चर मीडियम में। टिश्यू कल्चर आप सब पढ़ चुके हैं तो आपको पता है टिश्यू कल्चर किस तरह होता है, तो बस उसी टिश्यू कल्चर में जो प्लांट सेल्स हैं हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। मान लीजिए ये हमारी कल्चर प्लेट है, ठीक है, इस कल्चर प्लेट में कल्चर मीडियम है, इसमें हम एक सिंगल प्लांट सेल बना रहे हैं अभी समझने के लिए, सिंगल होती नहीं है हमेशा, बहुत सारी होती हैं, बट समझने के लिए, ठीक है। ये हमारी प्लांट सेल है और ये हमने इन बैक्टीरियल सेल्स को प्लांट सेल्स में जब डाला तो ये इसके साथ अटैच हो गई होगी, ठीक है। और इसने क्या किया होगा बच्चों, इसको थोड़ा सा बड़ा बनाती हूँ मैं जिससे आप लोग समझ सकें। ये बैक्टीरियल सेल है, ठीक है। तो जब ये थोड़ा इसको दूर बना दिया हमने समझने के लिए, अच्छा सा स्पेस रहे हमारे पास, ठीक है। तो ये जो क्रोमोसोमल डीएनए है ये तो भाई ठीक है, और ये जो मॉडिफाइड प्लाज्मिड है, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है, जैसे कि इसकी आदत है जब भी ये प्लांट सेल के कांटेक्ट में आता है तो ये अपने टी डीएनए की कॉपी करता है, टी डीएनए को रेप्लिकेट करता है और इस टी डीएनए को कहाँ भेजता है, अंदर। बट क्या ये अब टी डीएनए है क्या बच्चों? नहीं, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है। टी डीएनए को तो आप रिमूव कर चुके हो ना, लिखा था ना हमने बायोटेक्नोलॉजिस्ट वाले पॉइंट में, ठीक है। ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है ना कि टी डीएनए। तो जैसे ही ये जीन ऑफ इंटरेस्ट इसमें जाएगा तो प्लांट सेल का डायरेक्ट बना देते हैं हम, जो प्लांट सेल का न्यूक्लियस है और उसमें जो डीएनए है, ठीक है, उसमें जाकर ये अटैच हो जाएगा, क्योंकि बैक्टीरिया की आदत है जब भी ये प्लांट सेल के कांटेक्ट में आता है तो ये अपने टी डीएनए की कॉपी करके उसे भेजता है और उसको प्लांट के डीएनए से अटैच कर देता है। बट अब की बार जीत किसकी हुई, बैक्टीरिया की या हमारी? हमारी बायोटेक्नोलॉजिस्ट की। क्यों? क्योंकि ये जो जीन गया ये इसका खुद का जीन नहीं था, हमने इसे बेवकूफ़ बनाया, हमने इसके जीन को हटाकर चुपचाप हमारा जीन लगा दिया और बाकी इसको कुछ भी डिस्टर्ब नहीं करा, इसके मैकेनिज्म को नहीं छेड़ा, इसको पता ही नहीं चला हमने कब इसके हथियार छीनकर हमारे चाहने वाली चीज़ इसके साथ जोड़ दी और इसने उसी चीज़ को डिलीवर कर दिया प्लांट सेल में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये जो है this is desired gene, desired gene integrated into plant genome, ठीक है, ये प्लांट जीनोम में जाकर जुड़ गया। और क्या ये जीन बच्चों कोई ट्यूमर क्रिएट करेगा? नहीं, इसके पास सीक्वेंस ही नहीं है। क्या ये ओपाइंस क्रिएट करेगा? नहीं। यानी ये जो है, ये जो प्लांट सेल है जो मॉडिफाई हुई है, तो desired gene integrated into plant genome, जिसने प्लांट की जेनेटिक्स को बदल दिया, बट ये हमारा डिजायर्ड जीन है, तो it is not able to produce tumour and opines. तो ना ट्यूमर बना ना ओपाइंस बना, तो बैक्टीरिया थोड़ा कुछ दिनों में ख़त्म ही हो जाएगा और प्लांट सेल को कोई ट्यूमर नहीं हुआ, बल्कि प्लांट सेल में वो चीज़ पहुंच गई जिसे हम भेजना चाहते थे, that is our desired gene. तो ये हमने प्लांट सेल्स में क्या कर दिया, ट्रांसफॉर्मेशन कर दिया, ठीक है। तो ये जो हमारी ट्रांसफॉर्म प्लांट सेल्स है, फिर हम इनको क्या करेंगे, तो सिंगल कुछ सेल्स में किया है ना हमने, they are allowed to regenerate in this culture medium and they will form a new plant, और उन प्लांट्स को फिर हम माइक्रो प्रोपेगेशन से मल्टीपल कॉपीज़ बना लेंगे और फिर उनकी फार्मिंग कर लेंगे। तो हमें एक जेनेटिकली मॉडिफाइड वैरायटी मिली ना प्लांट की, कैसे मिली? इस एग्रोबैक्टीरियम की हेल्प से हमने उस जीन को plant cell में भेजा। कहेंगे छोटी सी जीन को भेजने के लिए इतनी मेहनत क्यों करनी पड़ी? बट बच्चों यही है Biotechnology. सुनने में बड़ा आसान लगता है कि किसी जीन को आइडेंटिफाई करा, निकाला और दूसरे में डाल दिया, बट यही तो Biotechnology है। इसीलिए तो इंजीनियरिंग की ज़रूरत पड़ी है यहाँ पर, क्योंकि जीन को निकालेंगे कैसे, उस जीन को कैरी कौन करेगा, फिर उसकी कॉपीज़ कैसे करेंगे और उसे प्लांट, उसे किसी भी होस्ट सेल में डालेंगे कैसे। तो इन सब चीज़ों के लिए हमें बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स, बहुत सारे मैकेनिज्म चाहिए होते हैं। तो वही Biotechnology में डिस्कवर होते रहते हैं, नए नए, अ, इन्वेंशंस होते रहते हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज़ बनती रहती हैं और फिर उन्हीं सारे मेथड्स की हेल्प से ये जो जीन मैनिपुलेशन का काम है ये किया जाता है। कहने के लिए Biotechnology is just a gene manipulation, but इस जीन मैनिपुलेशन के लिए आप देखा कितनी सारी चीज़ें यूज़ करनी पड़ती हैं और उन्हें मॉडिफाई करना पड़ता है अपने अकॉर्डिंग। तो ये जो हमारी ट्रांसफॉर्म plant cell है, transformed plant cells are regenerated, regeneration तो कहते हैं इसको, रीजनरेटेड इन कल्चर मीडियम, ठीक है, या टिश्यू कल्चर लिख लो, इससे आपको और जल्दी क्लिक कर जाएगा। By tissue culture, regenerated via tissue culture, tissue culture and new plant is produce, new plant is produced which is a, that is genetically modified plant, ठीक है, जो हमें चाहिए था, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, ठीक है। तो प्लांट में एक छोटे से जीन को इंट्रोड्यूस करने के लिए आपने ये सब किया। और हाँ, एक चीज़ और लास्ट में जो मैं बताना चाहूँगी, कई बार बच्चे इस पूरे मैकेनिज्म में एक बहुत बड़ी गलती कर जाते हैं। क्या कि वो ये सोचते हैं कि हमने ये सोच, ये जो सारा मैकेनिज्म किया ना, ये जो जीन इंट्रोड्यूस किया, तो ये सब हमने इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर हमें प्लांट को रेजिस्टेंस देना था इस डिजीज़ के लिए, क्राउन गॉल, मतलब हम यहाँ पर प्लांट वैरायटी को क्राउन गॉल ट्यूमर के लिए रेजिस्ट बना रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप ध्यान से देखो, हमने जो जीन ऑफ इंटरेस्ट प्लांट में ऐड किया है, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट कौन है? मैंने अभी अभी आपको एग्जाम्पल दिया। ये जीन ऑफ इंटरेस्ट कोई हाई यील्डिंग जीन हो सकता है, कोई ड्रॉट रेजिस्टेंट जीन हो सकता है, कोई पेस्ट रेजिस्टेंस जीन हो सकता है, अ, या कोई प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, ठीक है, हाई यील्डिंग मैंने एग्जाम्पल दे दिया। तो ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है ना, जब ये इस plant cell में गया, तो अब ये जो प्लांट्स आपको मिले जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, जब आप इनको उगा रहे हो तो उन प्लांट्स में, उन प्लांट्स में क्या है बच्चों, कौन सा जीन है उनमें? उन प्लांट्स में हमने इस डिजीज़ का कोई रेजिस्टेंट जीन नहीं डाला था। हो सकता है इस डिजीज़ का कोई रेजिस्टेंट जीन डालने के लिए कोई और मैकेनिज्म हो, कहीं पर कोई और टेक्निक हो जिससे ऐसा भी किया जाता हो जिससे प्लांट्स को इस डिजीज़ के लिए रेजिस्टेंस मिले। बट यहाँ पर क्योंकि आपने दुनिया भर के बैक्टीरिया को तो जेनेटिकली मॉडिफाई नहीं कर दिया ना कि उन सबके, अ, टी डी एन ए गायब हो गया और आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट लग गया कि अब प्लांट को वो डिजीज़ नहीं होगी, क्राउन गॉल ट्यूमर नहीं होगा, ऐसा तो नहीं है। और ना ही आपने प्लांट में ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट डाला ये कुछ ऐसा कर रहा है जो आगे जाकर इस प्लांट को उस डिजीज़ से बचाए। हाँ, हो सकता है it may be one of the method कि ये कुछ ऐसा करे कि प्लांट को वो डिजीज़ नहीं हो, but it is not necessary. यहाँ पे मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट आपने ऐड किया है, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट ज़रूरी नहीं है कि ये क्राउन गॉल ट्यूमर का रेजिस्टेंट जीन है। हमने यहाँ पर प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाई किया है और वो जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो कोई हाई यील्डिंग जीन हो सकता है, कोई दूसरा पेस्ट रेजिस्टेंट जीन हो सकता है या कोई भी दूसरा जीन हो सकता है जो प्रॉपर्टी आप प्लांट में डालना चाहते थे। इसको इस बात से मत समझिएगा कि ये टेक्निक हम सिर्फ तभी यूज़ करेंगे जब प्लांट में क्राउन गॉल ट्यूमर को डिजीज़ रेजिस्टेंस क्रिएट करना हो, बल्कि ऐसा देखा जाए तो ऐसा तो है ही नहीं। हमने सिर्फ उस बैक्टीरिया को एज अ वेक्टर यूज़ किया है जो ये डिजीज़ करता है, और इस क्यों ये डिजीज़ कैसे करता है इसलिए हमने समझा था क्योंकि वही मैकेनिज्म से इसे एज अ Cloning vector हमने यूज़ किया। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, कंफ्यूज नहीं होना है यहाँ पर। आप इस डायग्राम का स्नैपशॉट लीजिए, मैं आपको एक नोट डलवा देती हूँ, वो आप इस डायग्राम के नीचे लिख लीजिएगा या मैं यहाँ लिख देती हूँ उस नोट को। ठीक है, अगेन जिससे आप स्नैपशॉट लें तो उसे पूरा लिख सकें। नोट है ना, ये जो ट्रांसफॉर्म्ड प्लांट सेल्स हैं ये क्या हैं, इनमें जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या, वो क्राउन गॉल डिजीज़ के लिए रेजिस्टेंस नहीं दे रहा है। ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं हम नोट में, इन दिस टेक्निक, अ, मैं उसी से लिखती हूँ बच्चों, रेड कलर से ही लिख देते हैं हम। इन दिस टेक्निक, अरे चलो कोई नहीं, in this technique we are not modifying, या in this technique plant is not modified for resistance against crown gall tumor, but, but gene of interest can be high yielding gene, है ना, हाई यील्डिंग जीन हो सकता है और ड्रॉट रेजिस्टेंस जीन हो सकता है एक्सेट्रा, और कोई भी जीन हो सकता है। बट ऐसा नहीं है कि आपने जो जीन यहाँ पे डाला है वो कोई क्राउन गॉल डिजीज से रेजिस्टेंस देने वाला जीन है। क्लियर है, समझ में आया किस तरह इस Ti-Plasmid को यूज़ किया जाता है for, uh, as a Cloning vector। ठीक है, ये नोट आप लास्ट में लिखेंगे बच्चों, यहाँ पर इस डायग्राम के नीचे, ठीक है। ओके, स्नैपशॉट लीजिए इसका। तो ये अपना, अ, टी आई प्लाज्मिड से रिलेटेड टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब देखा जाए तो हम लोगों ने इसमें, अ, सारे वेक्टर, सा-, सॉरी सारे नहीं, वेक्टर्स में जो प्लाज्मिड्स आपको डिस्कस करने थे, ठीक है, वो प्लाज्मिड्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तीन प्लाज्मिड्स हमने डिस्कस किए, one is P B R three twenty two, one is, uh, P U C, uh, series और third one is T I plasmid, ठीक है। अब प्लाज्मिड वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है। यहीं पर हम आज के लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। इन द नेक्स्ट लेक्चर, क्योंकि Biotechnology को पढ़ने में दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है तो बच्चे इतना ही एक, एक बार के लेक्चर में झेल पाते हैं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं ले रही हूँ, वैसे लंबा हो गया है, ठीक है। तो अब प्लाज्मिड के बाद हम second commonly used vector start करेंगे बच्चों नेक्स्ट, uh, सीरीज़ में, जो कि है बहुत, अब बाकी के जो वेक्टर हैं ना उन्हें ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना। जैसे हमारे कौन से वेक्टर हैगा, bacteriophage, retrovirus, cosmid, phagemids, artificial chromosomes और ट्रांसपोजोन्स, ठीक है। तो इनको मैं कोशिश करूंगी जितना हो सके शॉर्ट में आपको बता सकूं, बस वही इंपॉर्टेंट बातें जो बोर्ड्स में या NEET में पूछी जाती हैं, ठीक है। फिर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए बाय।